Hello everyone, welcome to our channel. हमारे आज के निबंध का टॉपिक है डिजिटल भारत कोरोना काल के परिप्रेक्ष्य में। तो इसी टॉपिक पर आज हम हिंदी में निबंध लिखेंगे। तो हम अपने निबंध की शुरुआत एक स्लोगन के साथ करेंगे। हमारा स्लोगन ऐसा होना चाहिए कि हमारे निबंध के लिए एक परिचय का, एक इंट्रोडक्शन का काम करे। पढ़ने वाले को स्लोगन पढ़ के ही समझ आ जाए कि ये जो टॉपिक है इसमें है क्या। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर एक स्लोगन लिखेंगे और यह स्लोगन डिजिटल भारत के बारे में बात कर रहा है। कोरोना काल में निभाया बड़ा अहम योगदान, जन जन तक सुविधा पहुंचाकर हर काम किया आसान, आत्मनिर्भर देश बनाने का संकल्प है ये महान, सशक्त भारत की राह में डिजिटल इंडिया है एक वरदान। तो स्लोगन पढ़ते ही पढ़ने वाले को समझ आ जाएगा कि डिजिटल इंडिया सशक्त भारत जो बनना चाहता है उसकी राह में एक वरदान साबित हुआ है। इसने कोरोना काल में बड़ा ही अहम योगदान निभाया है। ऐसे ही स्लोगन लिख के हम अपना निबंध शुरू कर देंगे। आज भारत अपने सामर्थ्य, संकल्प और भविष्य की असीम संभावनाओं की उम्मीद के साथ एक राष्ट्र के रूप में कुछ ही वर्षों में डिजिटल क्षेत्र में ऊंची छलांग लगा रहा है। डिजिटल भारत हर भारतवासी का संकल्प है। डिजिटल भारत आत्मनिर्भर भारत की साधना है। डिजिटल भारत 21वीं सदी में सशक्त होते भारत का एक जय घोष है। आज सरकार और जनता के बीच, सिस्टम और सुविधाओं के बीच, समस्याओं और सर्विस के बीच दूरी को कम करना, इनके बीच की मुश्किलें खत्म करना और जन सामान्य की सुविधा बढ़ाना समय की मांग है। और इसीलिए डिजिटल भारत सामान्य नागरिक को सुविधा और उनके सशक्तिकरण का एक बहुत बड़ा माध्यम है। कोरोना काल के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो डिजिटल भारत ने हर क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। महामारी के समय डिजिटलीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से जन जन तक हर सुविधा आसानी के साथ पहुंचाई गई है। कोरोना काल में ड्राइविंग लाइसेंस, बर्थ सर्टिफिकेट, बिजली पानी के बिल, इनकम टैक्स रिटर्न आदि अनेकों प्रक्रियाएं डिजिटल इंडिया की मदद से घर पर ही रहकर संभव हुई हैं। खासकर शिक्षा क्षेत्र की यदि बात की जाए तो डिजिटल भारत की भूमिका अहम रही है। इसका शानदार उदाहरण है डिजी लॉकर। स्कूल के सर्टिफिकेट, कॉलेज की degree, driving licence, passport, Aadhaar या दूसरे दस्तावेज सीधे डिजी लॉकर में सहज रूप से रखे जा सकते हैं। अभी कोरोना के इस काल में कई शहरों के कॉलेज एडमिशन के लिए स्कूल सर्टिफिकेट्स का वेरिफिकेशन डिजी लॉकर की मदद से ही कर रहे हैं। विद्यार्थी घर पर ही सुरक्षित रहकर ऑनलाइन कक्षाओं से शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। नौकरी, व्यवसाय सब घर से किए जा रहे हैं।
डिजिटल भारत कोरोना काल के दौरान भी आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को मजबूती से आगे बढ़ा रहा है। ऑनलाइन पढ़ाई से लेकर दवाई तक के लिए जो प्लेटफॉर्म विकसित किए गए हैं, उनसे देश के करोड़ों लोग आज लाभान्वित हो रहे हैं। ऐसे समय में ई संजीवनी जैसी योजनाओं के द्वारा दूर से दूर तक स्वास्थ्य सुविधाओं को पहुँचाने में भी डिजिटल भारत अहम भूमिका निभा रहा है। कोरोना काल में जो डिजिटल सॉल्यूशंस भारत ने तैयार किए हैं, वो आज पूरी दुनिया में चर्चा का भी विषय है और आकर्षण का भी विषय है। दुनिया के सबसे बड़े डिजिटल कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप्स में से एक आरोग्य सेतु से कोरोना संक्रमण को रोकने में बहुत मदद मिली है। टीकाकरण के लिए भारत के कोविन ऐप में भी आज अनेकों देश दिलचस्पी दिखा रहे हैं। वो चाहते हैं कि उनके देश में इस योजना का लाभ मिले। वैक्सीनेशन की प्रक्रिया के लिए ऐसा मॉनिटरिंग टूल होना हमारी तकनीकी कुशलता का प्रमाण है। कोविड काल में ही हमने अनुभव किया कि डिजिटल इंडिया ने हमारे काम को कितना सरल बना दिया है। अगर डिजिटल कनेक्ट ना होता तो कोरोना काल में क्या स्थिति होती। डिजिटल भारत यानी सबको अवसर, सबको सुविधा, सबकी भागीदारी, सरकारी तंत्र तक हर किसी की पहुंच। डिजिटल भारत यानी पारदर्शी, भेदभाव रहित व्यवस्था और भ्रष्टाचार पर चोट। डिजिटल भारत यानी समय, श्रम और धन की बचत, तेजी के साथ पूरा लाभ। डिजिटल भारत यानी मिनिमम गवर्नमेंट, मैक्सिमम गवर्नेंस। आज भारत जितनी मजबूती के साथ दुनिया की अग्रणी डिजिटल अर्थव्यवस्थाओं में से एक बना है, वो हर भारतवासी के लिए गौरव का विषय है। कोरोना काल में डिजिटल भारत अभियान देश के कितना काम आया है, ये भी हम सभी ने देखा है। जिस समय बड़े बड़े समृद्ध देश लॉकडाउन के कारण अपने नागरिकों को सहायता राशि नहीं भेज पा रहे थे, भारत हजारों करोड़ रुपए सीधे लोगों के बैंक खातों में भेज रहा था। ये दशक डिजिटल टेक्नोलॉजी में भारत की क्षमताओं को, ग्लोबल डिजिटल इकोनॉमी में भारत की हिस्सेदारी को बहुत ज़्यादा बढ़ाने वाला है। आज 180 से ज़्यादा देशों के ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में भारत दुनिया के टॉप टेन देशों में शामिल हो चुका है। साल भर पहले तक हम इसमें सैंतालीसवीं रैंक पर थे। भारत के युवाओं को आगे भी पूर्ण सामर्थ्य के साथ डिजिटल सशक्तिकरण को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाते रहना होगा। इस दिशा में हमें मिलकर प्रयास करते रहना होगा।
तभी हम डिजिटल क्षेत्र में नए कीर्तिमान स्थापित कर पाएंगे। और लास्ट में इन्हीं पंक्तियों से संबंधित, इन्हीं लाइनों से संबंधित हम एक स्लोगन लिखेंगे, जिससे कि हमारा निबंध बहुत ज़्यादा प्रभावशाली बन जाएगा। तो हमारा स्लोगन है, डिजिटल क्षेत्र में स्थापित करेंगे हम नए कीर्तिमान, भारत को दिलाएंगे विश्व गुरु का सम्मान। सो फ्रेंड्स, इस तरह से आप ये निबंध लिख सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Best of luck.